सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. So दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि यूपी scholarship form की जो last date यहाँ पे बढ़ाई गई है। सो कल जो है इसके लिए जो है डिक्लेरेशन जो है दी गई है। आप यहाँ पोस्ट के माध्यम से आपको दिखाने वाला हूँ कि छात्रवृत्ति पोर्टल पर अब जो है ऑनलाइन फीस की जो है भरपाई और यहाँ पर छात्रवृत्ति ऑनलाइन करने की तिथि ऑनलाइन आवेदन का जो है कितनी डेट जो है बढ़ाई गई है। तो यहाँ पर ये ये कन्फ्यूजन बनी हुई है कि इस डेट से कुछ खास फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि जो डेट बढ़ाई गई है वो बहुत ही यहाँ पर बेकार मैं यहाँ पर कहूँगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर उस खास डेट से कोई भी मतलब हमारा निकलने वाला नहीं है। तो क्या दोस्तों डेट और क्या है एक्चुअल डेट क्या है last date की scholarship form की, तो उस पर चलिए पूरी चर्चा करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड सब्सक्राइब ना भूलें। साथ ही scholarship से रिलेटेड हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हालांकि गाइस यहाँ पे देख सकते हैं लाइव हिंदुस्तान ई पेपर के माध्यम से डेट है नौ अक्टूबर और यहाँ पे देखेंगे कि छात्रवृत्ति और फीस भरपाई के लिए ऑनलाइन आवेदन की समय सीमा बढ़ी। तो अब यहाँ पे देख भी लेते हैं एक्चुअल में समय सीमा कितनी बढ़ाई गई है। तो समाज कल्याण विभाग ने वर्तमान शैक्षणिक सत्र में छात्रवृत्ति और फीस भरपाई की सुविधा प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की समय सीमा बढ़ा दी है। इस बारे में विभाग के प्रमुख सचिव के रविंद्र नायक ने संशोधित कार्यक्रम जारी किया है। अब जो है प्री मैट्रिक यानी दोस्तों प्री मैट्रिक में बात करें तो नौवीं और दसवीं के छात्र छात्राएं बारह अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। पहले यह समय सीमा ग्यारह अक्टूबर की थी। इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि यहाँ पर सिर्फ एक दिन का समय बढ़ाया गया। बताइए एक दिन के समय अंतराल में यहाँ पर कोई भी कैंडिडेट क्या कर पाएगा, जो कि यहाँ आप करीबन महीने भर हो जा रहा है इस साइट को प्रॉब्लम से गुजरते हुए, क्योंकि इसमें हम और आप सभी लोग देख रहे हैं साइट प्रॉपरली तरीके से वर्क नहीं कर रही है। काफ़ी कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, अपना फॉर्म नहीं फिल कर पाए हैं। अगर फॉर्म फिल भी कर लिया है तो ना ही आई जात अभी तक वेरीफाई कर पाए हैं, ना ही अपना आधार वेरीफाई कर पाए हैं। तो ये तमाम जो है परेशानियां अभी भी पोर्टल पर मौजूद है। और ऐसे में सिर्फ एक दिन से यहाँ पर क्या होने वाला है, तो एक दिन से दोस्तों का इसे पूर्व जो है आज पंद्रह बीस दिन हो गए हैं कि पोर्टल जो है सही तरीके से काम भी नहीं कर रहा है, सुचारू तरीके से चल भी नहीं रहा है कि जिससे कैंडिडेट जो है फटाफट अपना सब कुछ प्रिंट आउट वगैरह निकाल सके। तो अब यहाँ पर मेरा मानना दोस्तों कि इस डेट को और आगे भी बढ़ाया जाए, क्योंकि इस प्रॉब्लम को देखते हुए बढ़ाया जाए कि इतने समय से जो है इसमें काफ़ी कैंडिडेट परेशानियों से जूझ रहे हैं, अपना फॉर्म जो है पूर्ण तरीके से फिलअप भी नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे में एक डेट बढ़ा देने से यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला है। सेम प्रॉब्लम अगर रहा उस दिन भी तो यहाँ पर भी काफ़ी कैंडिडेट नहीं निकाल पाएंगे अपना पूरा फॉर्म। तो ऐसे में जो है देखिए क्या और इसमें बताएगा कि ऐसे छात्र छात्राएं ऑनलाइन आवेदन पूरा करने के बाद फाइनल प्रिंट आउट निकालने से पहले दिन जो है कार्य दिवस जो है पहले दिवस की राष्ट्रीय सूचना केंद्र के छात्रवृत्ति पोर्टल से स्टूडेंट सेक्शन पर ऑनलाइन किए गए आवेदनों में हुई त्रुटि की जांच कर सकेंगे। ऑनलाइन आवेदन करने की उसकी जांच के बाद उन छात्र छात्राओं को हर हाल में 18 अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी वांछित संलग्नों के साथ अपने विद्यालय में जमा करना होगा। तो इनका कहना है दोस्तों कि आप जो ऑनलाइन अप्लाई करेंगे वो अगर आप नौवीं दसवीं के छात्र हैं तो ग्यारह के बजाय अब एक दिन और बढ़ा दिया गया है, अब बारह अक्टूबर तक कर सकेंगे फिलहाल। लेकिन उसके जो हार्ड कॉपी है यानी कि फाइनल प्रिंट निकालने के बाद उसकी जो जितने भी आपके डॉक्यूमेंट अटैच करके आपको अपने विद्यालय में जो जमा करनी है उसकी 18 अक्टूबर तारीख रखी गई है। और चलिए देख लेते हैं दोस्तों, और ऊपर जाएंगे यहाँ पर अब बात कर लेते हैं पोस्ट मैट्रिक यानी कि 11 और 12 की, उसके ऊपर स्नातक और स्नातकोत्तर की अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रमों के छात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की समय सीमा पूर्व की ही भांति इक्कीस अक्टूबर ही निर्धारित है, यानी कि इसमें कोई चेंजिंग नहीं की गई। जो चेंजिंग की गई है वो सिर्फ 9 और 10 के छात्र छात्राओं के लिए की गई है और 11 12 से लेकर के ऊपर के सभी स्नातक स्नातकोत्तर के विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर कोई भी समय सीमा नहीं बढ़ाई गई, वो सिर्फ उनकी last date है 21 अक्टूबर। और मगर इस प्रक्रिया में कुछ और बदलाव किए गए। क्या बदलाव किए गए हैं कि ऐसे छात्र छात्राओं के आवेदन पत्र अभी जो है नवीनीकरण न करने के कारण संस्था द्वारा ऑनलाइन छात्र छात्रा के आवेदन के सम्मुख यथा स्थान अंकित किए जाने और जिलाधिकारी के निर्देशन में शिक्षा विभाग और समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों द्वारा टीम बनाकर संस्था तथा छात्र छात्रा का भौतिक सत्यापन किए जाने की समय सीमा अब 2 नवंबर कर दी गई है। पहले यह समय सीमा 5 सितंबर की गई थी। तो दोस्तों जो ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने अपना रिन्यूअल फॉर्म जो है अभी तक यथास्थान पे यानी कि उसे कम्प्लीटली नहीं कर सके हैं, तो दोस्तों उसके बारे में ये बताया गया है कि वो जो है इसका जो है भौतिक सत्यापन यानी कि आप डायरेक्टली आप अपने विद्यालय में भी इसका फॉर्म जो है आप जमा कर पाएंगे रिन्यूअल का भी, और उनसे रिन्यूअल के बारे में कांटेक्ट करेंगे, पूरी डिटेल आपको उनसे मिल जाएगी। 2 नवंबर तक जो है उसे आप भी जमा कर पाएंगे। सो ऐसे में छात्र छात्राओं द्वारा किए गए ऑनलाइन आवेदन में हुई त्रुटियां जैसे हाई स्कूल इंटर में रोल नंबर या फिर आय जात प्रमाण पत्र का क्रमांक तथा आवेदन पत्र का क्रमांक आदि को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के छात्रवृत्ति पोर्टल के स्टूडेंट सेक्शन में आवेदन पूरा करने और उसका फाइनल प्रिंट आउट निकालने के तीन कार्य दिवसों में जांचा परखा जा सकता है। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं जिसे हम जब यहाँ पे फाइनल सबमिट करते हैं तो तीन दिवस बाद ही हम अपना जो है यहाँ पर फाइनल प्रिंट निकाल सकते हैं, क्योंकि उन तीन दिवस के कार्य में आपके सारे डॉक्यूमेंट की जांच की जाती है। ऑनलाइन आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी छात्र छात्राओं द्वारा वांछित संलग्नों के साथ शिक्षण संस्थान में जमा करने की आखिरी तारीख जो है 25 अक्टूबर तक की गई है। यानी कि जो पोस्ट मैट्रिक हैं उसके ऊपर जितने भी हैं आ, उनका जो है स्नातकोत्तर वगैरह का आप 25 अक्टूबर तक जो है आप यहाँ पे अपनी हार्ड कॉपी वगैरह जो है अपने संस्थान में जमा करने का ये जो है निर्देश दिया गया है। सो फिलहाल दोस्तों जो last date की बात अगर हम करें तो यहाँ पे एक दिन की last date कुछ भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी समय से काफ़ी स्टूडेंट जो है अभी तक अपना पूरा कम्प्लीटली फॉर्म भी नहीं फिल कर पाए हैं। ऐसे में सरकार को ये डेट और आगे ज़रूर बढ़ानी चाहिए। सो आशा कर दोस्तों वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी स्पष्टली क्लियर हो गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना ना भूलें, साथ ही पहली बार विजिट किए तो सब्सक्राइब जरूर करें।